हेलो सर, हाँ सर वो दो तीन महीना पहले I T R file हुआ था, हाँ सर उसकी फीस अभी तक पे नहीं हुई है, तो वो पे करेंगे क्या? क्या कह रहे हैं सर? अच्छा पैर ट्रक के नीचे आ गया है। हाँ, अच्छा अच्छा सर कोई इशू नहीं है, जब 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 पैर ना निकला है ट्रक के नीचे से तो आप पे कर दीजिएगा, ठीक है। हाँ हाँ ओके सर ओके। ऐसे ऐसे बहाने लोग बनाते हैं, चलो इनको भी ट्राई कर लेते हैं। हेलो, हाँ जी सर, सर वो एक GST का रजिस्ट्रेशन हुआ था, उसकी फीस सर अभी तक नहीं आई है, तो वो आ, भूकंप आ रहा है? आ, अच्छा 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 सर ठीक है ठीक है, जब भूकंप सर जब चला जाए ना तब आप पे कर दीजिएगा। हाँ हाँ ठीक है ठीक, कोई कोई इशू नहीं है सर। ये यार कैसे कैसे बहाने, चलो एक और ट्राई कर लेते हैं। हेलो सर, वो एक साल पहले आपका एक GST के रिटर्न्स फाइल हुए थे, अभी तक उसकी फीस नहीं आई है। सर मैं बात कर रहा हूँ, सीए बात कर रहा हूँ। अरे अरे sir C A sir wrong number नहीं है। हेलो, है फोन ही। ऐसे ही मज़ेदार और यूनिक बहाने आपको भी सुनने को मिलते होंगे जब आप अपने क्लाइंट से पैसे मांगते होंगे। और इसके बारे में हमने लास्ट वीडियो में डिस्कशन किया हुआ था कि अगर मैं आपसे कहूं कि प्रैक्टिस का जो एक डार्क प्रैक्टिस की जो डार्क रियलिटी है वो ये है कि हमें कई बार और, और खासकर इनिशियल फेज में हमें हम काम कर देते हैं बट हमें पैसे नहीं मिलते हैं। तो जो मैंने बताया था कि क्लाइंट से पैसे निकालना ये सबसे बड़ा टास्क होता है, आज उसके सॉल्यूशन पे बात करेंगे। और मैंने आप लोगों से ये सजेशन मांगे थे कि आपके मन में क्या सजेशंस हैं, तो आप लोगों में से कई लोगों ने अच्छे अच्छे सजेशंस दिए हैं, उनको भी मैं इंक्लूड करूंगा। देखिए जो हमारा ये यूट्यूब जो चैनल है वो मैं ये चाहता हूं कि वो ऐसे डेवलप हो कि ये सिर्फ ऐसे नहीं होना चाहिए कि मैं वीडियो डाल रहा हूं और आप लोग कमेंट कर रहे हो, नहीं, मैं आ, वीडियो डाल रहा हूं, एक इंटरैक्टिव प्लेटफॉर्म हो कि आप अपने सजेशंस दो, मैं अपनी बात रखूं, आप अपनी बात करो, तो उससे क्या होगा, एक काफ़ी एक अच्छा चैनल डेवलप होगा और मेरी भी नॉलेज में इंप्रूवमेंट होगा और आपकी भी नॉलेज कहीं ना कहीं बढ़ेगी। अच्छा अच्छा इस चैनल जो हमारा जो चैनल है उसका जो कंटेंट है उससे आपकी नॉलेज या आपके कॉन्फिडेंस में अगर कोई वैल्यू एडिशन हो रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए। नए हैं अगर आप तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बात करते हैं इसके सॉल्यूशन की। देखिए पहले सबसे पहले समझ लीजिए कि रेजिडुअल रिस्क क्या होता है, इनहेरेंट रिस्क क्या होता है। ये कॉन्सेप्ट होता है, आप किसी भी रिस्क को हंड्रेड परसेंट मिटिगेट नहीं कर सकते। जैसे आप बाइक चला रहे हो, कार चला रहे हो, आप आपका हाथ में स्टीयरिंग है, आप बहुत अच्छे ड्राइवर हो, लेकिन क्या आप पूरा हंड्रेड परसेंट ये गारंटी दे सकते हो कि एक्सीडेंट नहीं होगा?
जी नहीं, वो point one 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 percent chances होते ही हैं। उसी तरह जैसे हम लोग घरों में इलेक्ट्रिक शॉक से बचने के लिए अच्छे अच्छे वायर लगवाते हैं, प्लग लगवाते हैं, स्टिल जो है वो घरों में आग लग जाती है, इलेक्ट्रिक शॉक लग जाता है। कहने का मतलब ये है कि कुछ ऐसे रिस्क होते हैं, कुछ परसेंटेज होता है जो आप बिल्कुल भी मिटिगेट, एलिमिनेट नहीं कर सकते हैं, उसको बोलते हैं इनहेरेंट रिस्क। तो वो तो रहेगा। आप ये बोलो कि मैंने हंड्रेड परसेंट काम कर दिया, उसका मुझे हंड्रेड परसेंट पैसा मिल जाएगा, प्रैक्टिस में ऐसा कभी नहीं होने वाला। तो एक मार्जिन होता है सर, वो मार्जिन कितना होता है? मैं अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से आपको बताऊं तो फिफ्टीन से ट्वेंटी परसेंट, पंद्रह बीस परसेंट ऐसे क्लाइंट होंगे, ऐसा काम होगा जिसका पैसा आपको नहीं मिलने वाला है या फिर बहुत आगे जाके मिलेगा, बहुत टाइम लग जाएगा। तो वो तो आप मान के चलो, वो तो एक्सेप्टेबल रिस्क है, पंद्रह बीस परसेंट तो मतलब पैसा डूबेगा ही डूबेगा। बाकी जो अस्सी पचासी परसेंट है उसको हम क्या ऐसा हम कोशिश करें कि वो हमें पैसा टाइम पे मिले। कुछ लोगों ने कमेंट सेक्शन में ये बोला है सर एडवांस ले लेते हैं, काम शुरू करने से पहले एडवांस ले लेते हैं और फिर काम स्टार्ट करते हैं। ये एक अच्छा सजेशन है जो मैं आपको देने देने वाला था सॉल्यूशन, उसमें मैंने एक चीज़ ऐड कर दी है जो आपने मुझे बताई कि भाई काम स्टार्ट करने से पहले ही आप कुछ एडवांस ले लो, तो उससे क्या होगा कि अगर आगे चलकर आपने काम करके दे दिया तो एटलीस्ट पूरा पैसा नहीं डूबा, आपने कुछ तो एडवांस ले लिया। वही बात आ गई कि एक सेवेंटी एटी परसेंट एडवांस मिल गया और बाकी अगर नहीं भी मिला तो काम चल जाएगा। तो एक तो ये हो गया कि एडवांस ले लें। कुछ लोगों ने ए, एक कमेंट आया कि सर जो हम जब हम टैक्स का पैसा हम जमा करवाते हैं GST का, उसी में ही अपनी फीस ऐड करके दे देते हैं। ये भी अच्छा सजेशन है। लेकिन उन कामों का क्या जहां पर कोई टैक्स इन्वॉल्व नहीं है, GST का रजिस्ट्रेशन हो गया है ना, निल रिटर्न की फाइलिंग हो गई, या कोई ऐसा काम हो गया जिसमें कोई टैक्स इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो वहां पर एडवांस पेमेंट कैसे लेंगे? ठीक है। अच्छा, एक जो गलती करते हैं वो आपको अवॉइड करनी है। कभी भी किसी भी क्लाइंट का काम जेब से पैसा लगा के मत करिए। जैसे I T R की लेट फीस है, अब एक हज़ार रुपये लेट फीस आती है, हमें पता है I T R अगर अभी फाइल करिए तो। अब कोई क्लाइंट आया, उसने बोला कि सर आप फाइल कर दो, मैं आपको पे कर दूंगा। अब कुछ लोग गलती क्या करते हैं, क्लाइंट हाथ से ना निकल जाए कि वो एक हज़ार रुपये भी अपनी जेब से लगा के पे कर देते हैं और फिर कॉल करते हैं कि सर वो I T R file हो गया है तो एक हज़ार रुपये फीस और एक हज़ार रुपये जो हमारी लेट फीस है वो पे कर दीजिए। हाँ हाँ वो मैं दे दूंगा। वही होता है जो बहाने अभी हम हमने सुने, वैसा ही कुछ होता है। तो ये गलती कभी मत करिए कि अपनी जेब से लगा के किसी भी क्लाइंट का काम नहीं करना है, चाहे वो क्लाइंट हाथ से निकल जाए।
ये गलती मैंने इनिशियल जब प्रैक्टिस स्टार्ट करी थी तो कोई बताने वाला नहीं था उस समय, तो मैं सोचता था क्लाइंट हाथ से निकल जाएगा तो चलो यार पाँच सौ रुपये पे करना है, चलो पे कर देते हैं। तो अब देखिए एक के लिए पाँच सौ पे कर दिया, किसी के लिए सौ रुपये पे कर दिया, किसी के लिए दो सौ पे कर दिया। अब आप कलेक्टिवली देखो तो एक दिन मैंने जोड़ा तो मैंने ये देखा कि भाई बाईस तेईस हजार रुपये तो मैंने पे कर दिया है। मतलब एक तो होता है कि मेरी फीस नहीं आई है, उल्टा मैंने अपनी जेब से लगा दिया है। मैंने कान पकड़े कि अब मैं ऐसा नहीं करूंगा, कभी भी किसी भी क्लाइंट का काम जेब से पैसे लगा के मैं नहीं करूंगा। ठीक है, तो एक तो ये नहीं करना है। दूसरा ये अच्छा सजेशन है कि आप जब भी काम स्टार्ट करिए तो एडवांस पहले ले लीजिए, कुछ भी फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट, और बाकी काम होने के बाद तो एटलीस्ट आपका पूरा पैसा नहीं डूबने वाला। अब बात, ये तो हो गया एक टेम्परेरी सॉल्यूशन। अब बात करते हैं एक परमानेंट सॉल्यूशन की। देखिए सर, आपके सर में दर्द होता है हल्का फुल्का, तो आप कितने पैसे खर्च करोगे इसके ऊपर? दस बीस पचास, ठीक है। पचास हजार कोई आपसे चार्ज करे सिर्फ सर में दर्द का, तो आप क्या उसको पचास हजार रुपये पे करोगे? कभी नहीं। आप क्या बोलोगे, सर सिर्फ सर में दर्द तो ही हो रहा है, इतना पैसा क्यों चार्ज कर रहे हो? मैं क्या बताना चाह रहा हूं कि छोटी बीमारी के लिए लोग ज्यादा पैसा खर्च नहीं करते हैं। अब दूसरा एग्जांपल लेते हैं। Let suppose, वैसे तो ऊपर वाला करे किसी को ना हो, लेकिन कोई क्रिटिकल बीमारी हो जाए, कोई ऐसी बीमारी हो जाए जो मतलब जिससे जान भी जा सकती है, अब आप क्या करोगे? क्या अब आप छोटे मोटे जो मोहल्ले में डॉक्टर्स होते हैं उनके पास जाओगे कि उस बीमारी का जो एक्सपर्ट होगा उसके पास जाएंगे? सर हम जाएंगे एक्सपर्ट के पास, अपॉइंटमेंट भी लेंगे, फीस भी पे करेंगे, वो जो हमें जो जो चीज़ें बताएगा चाहे वो कितनी ही एक्सपेंसिव क्यों ना हो, हम उसके ऊपर पैसा खर्च करेंगे। क्यों? क्योंकि वो अपनी फील्ड का एक्सपर्ट है। तो यही है मेरा परमानेंट सॉल्यूशन। देखिए आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, हमारे पास कमाने के कौन कौन से तरीके हैं भाई? G S T return, G S T registration, income tax का return, M S M E registration, food licence और आई सी इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो गया हमारा, P F registration, E S I registration, project report, मतलब बहुत चीज़ें हैं जिसे हम पैसे कमाते हैं। लेकिन आज से एक चीज़ अपने मन में बैठा लीजिए कि आपको इन सारी फील्ड में से किसी एक फील्ड का एक्सपर्ट बनना है। आपको इनकम टैक्स में इंटरेस्ट आ रहा है तो आज से आपका जो है मतलब सोना जगना खाना पीना सब क्या होना चाहिए, इनकम टैक्स होना चाहिए। क्या रूल्स हैं, क्या लॉ हैं, क्या चेंज होने वाला है, आपको बस इनकम टैक्स में डूब जाना है, अपने आप को एक्सपर्ट बनाना है। आपको GST अच्छा लगता है, आप GST पढ़ना शुरू करिए, एक एक्सपर्ट नॉलेज अपने अपने अंदर डेवलप करिए। आपको अकाउंटिंग अच्छी लगती है तो अकाउंटिंग में एकदम डूब जाइए। जितने सॉफ्टवेयर्स होते हैं, चाहे वो टैली हो, चाहे वो मार्ग हो, चाहे वो जोहो बुक्स आजकल चल रहा है, मतलब आपको सबकी नॉलेज होनी चाहिए।
तो आपके पास क्या होना चाहिए, अपनी किसी एक, आप काम सारे करिए because भाई हमें पैसा मिल रहा है तो हमें सर्वाइवल भी तो करना है, बट अपने आप को किसी एक फील्ड में एक्सपर्ट ज़रूर बनाइए। जैसे कि मैं अपनी बात करूं, मुझे GST की फील्ड बहुत अट्रैक्ट करती है, तो मैं ये नहीं कहूंगा कि मैं GST का बहुत बड़ा एक्सपर्ट हूं, बट मैं GST के बारे में पढ़ता रहता हूं। क्यों? क्योंकि मैं अपने आप को अपने सिटी, मतलब मैं अपने आप को ऑल ओवर इंडिया GST का एक्सपर्ट देखना चाहता हूं। ये मैं आपसे अब शेयर कर रहा हूं अपना एक ड्रीम कि मैं चाहता हूं कि जब जब इंडिया में कहीं पर भी GST की कोई भी प्रॉब्लम आए तो लोगों के मन में किसका नाम आए, मेरा नाम आए। अब इसमें टाइम लग सकता है, दो साल, पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल आप लोग मेरे साथ जुड़े हुए हो, लेकिन एक दिन वो वो दिन जरूर आएगा, आप देखिएगा। और मैं इसी तरह वीडियो बना के आप लोगों के साथ वो दिन मैं शेयर करूंगा कि देखिए आज मुझे सब लोग जानते हैं। तो मैं अपने आप को GST में एज ए एक्सपर्ट देखना चाहता हूं, तो मैं पढ़ता रहता हूं GST के बारे में। उसी तरह आपको जिस फील्ड में भी आपको इंटरेस्ट है, आज से जुट जाइए। जब तक आप सारे काम करते रहेंगे, आपको किसी की एक्सपर्ट नॉलेज नहीं है, तब तक क्या होगा, आप छोटे मोटे काम करते रहोगे। वही पचास रुपए में दवाई दोगे जो डॉक्टर्स देते हैं, सौ रुपए में दवाई दे दिया, पाँच सौ रुपए में दवाई दे दिया, लेकिन लोग अपॉइंटमेंट लेके आपसे मिलने नहीं आएंगे। कब आएंगे? जब आप एक्सपर्ट बन जाओगे अपनी नॉलेज के, और जब आप उस लेवल पर पहुंच जाओगे तब आप ना सिर्फ काम करने की तो फीस तो बाद में लोगे ही लोगे, सिर्फ कंसल्टेशन की फीस भी चार्ज करोगे और लोग एडवांस में देके जाएंगे। मार्केट में पैसा वही देता है, उसी को देता है जो चीज मार्केट में शॉर्ट होती है। अब इस चीज को समझिए, इंडिया का जो मार्केट है, यहाँ का जो कंज्यूमर है, जो क्लाइंट है, वो प्राइस ड्रिवन है। यहाँ पर इसीलिए इसीलिए देखिए शोरूम के बाहर अस्सी परसेंट ऑफ, बीस, पचास परसेंट ऑफ क्यों लिखा होता है? अट्रैक्ट करने के लिए, ताकि कस्टमर अट्रैक्ट हो। यहाँ का जो मार्केट है वो प्राइस सेंसिटिव है। किसी चीज़ की अगर प्राइस ज़्यादा है तो हो सकता है उस चीज़ की सेल कम हो, और अगर प्राइस कम है तो सेल ऑटोमेटिक जो है वो बूम कर जाती है। तो यहाँ का प्राइस सेंसिटिव मार्केट है। ऐसे मार्केट में अगर आपको मन चाही फीस, जो आप चाहो फीस, वो अगर आपको चार्ज करनी है तो आपको किसी एक फील्ड में एक्सपर्ट बनना पड़ेगा, चाहे वो GST हो, इनकम टैक्स हो, अकाउंटिंग हो, एमएसएमई हो, फूड लाइसेंस हो, पीएफ, ईएसआई। मैंने आपको कितने ऑप्शंस दिए हैं। तो आज आप बैठो, डिसाइड करो कि आप किस में एक्सपर्ट बनना चाहते हो, और आप कमेंट सेक्शन में भी मुझे बताओ कि आपको कौन सी फील्ड अट्रैक्ट करती है। अपने आप को उसमें जो है एक्सेल करो।
जब आप उसमें एक्सपर्ट बन जाओगे, जब आपका नाम हो जाएगा, तब लोग आपके पास आएंगे, आपको पैसे भी देंगे, और वो तो पैसा काम करने का देंगे ही देंगे, आपसे सिर्फ कंसल्ट मतलब आप कंसल्टेशन फीस भी दे के जाएंगे। वो दिन भी आप देखोगे। मैं जानता हूँ ऐसे प्रोफेशनल को जो दो सौ तीन सौ रुपये में I T R file कर रहे हैं, मैं जानता हूँ। और मैं ऐसे भी एक्सपर्ट्स, सी ए, लॉयर, उनको भी जानता हूँ जो सिर्फ कंसल्टेशन फीस का आधे घंटे का पाँच हज़ार चार्ज करते हैं, थर्टी मिनट्स का। काम की फीस तो अलग है। तो ऐसे भी लोग हैं। तो क्या डिफरेंस है दोनों में? नॉलेज का, और दोनों नॉलेज थ्योरिकल एंड प्रैक्टिकल। तो आज जुट जाइए, आप अपना इंटरेस्ट फाइंड आउट करिए कि आपको किस फील्ड में इंटरेस्ट है, अपने आप को एक्सपर्ट बनाइए। फिर ये जो प्रॉब्लम्स है ना कि क्लाइंट पैसे नहीं दे रहा है, फोन कर रहे हैं वहां से नहीं आ रहा है, आप देखोगे ये कोई प्रॉब्लम आपकी लाइफ में नहीं बचेगी। हाँ, बाकी आप एडवांस लेके काम करिए, ये सब भी सोल्यूशन है, बट ये टेम्परेरी है। जो मैंने आपको बताया ये है परमानेंट सॉल्यूशन। तो ये सॉल्यूशन कैसा लगा, वीडियो कैसा लगा, ये ज़रूर बताइए। ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस के लिए C A Mitra twenty four को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।